शरीर में अगर कोई बॉडी पार्ट्स खराब हो तो उसके लक्षण दिखाई देने लगते हैं। ये लक्षण बॉडी में स्वेलिंग से लेकर शरीर में होने वाले दर्द के रूप में हो सकते हैं और इन लक्षणों के आधार पर हम अपनी बीमारी का पता लगा सकते हैं। शरीर में मौजूद एक ऐसे ही पार्ट का नाम है kidney, जिसके खराब होने पर कुछ हिस्सों में दर्द होने लगता है और इस दर्द के आधार पर kidney की खराबी का पता लगाया जा सकता है। आज की इस वीडियो में हम kidney की खराबी की बात करेंगे और आपको बताएंगे कि kidney में खराबी कहाँ दर्द होता है। अगर आप भी kidney से जुड़ी किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे channel kidney treatment without dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर बात kidney की खराबी की करें तो kidney की खराबी के कई कारण हैं, जिनमें से सबसे बड़ा कारण है डायबिटीज और ब्लड प्रेशर। डायबिटीज और ब्लड प्रेशर ये दो ऐसे रोग हैं जो हमारी kidney को काफी नुकसान पहुंचाते हैं और kidney failure का सबसे बड़ा कारण भी बनते हैं। लेकिन वहीं अगर हम ये बात करें कि kidney के खराब होने पर हमें कहाँ दर्द हो सकता है, तो kidney के खराब होने पर हमारे सीने में दर्द को देखा जा सकता है, क्योंकि जब हमारी kidney खराब होती है तो हमारे सीने को ढकने वाली परत में सूजन आ जाती है और फिर सीने में दर्द होना शुरू हो जाता है। इसके साथ ही kidney के खराब होने पर हमें पेट दर्द, पीठ दर्द और मांसपेशियों में दर्द का भी सामना करना पड़ सकता है और ये सारे संकेत बताते हैं कि हमारी kidney खराब हो रही है। तो अगर आप kidney की समस्या से खुद को दूर रखना चाहते हैं तो अपने डाइट में हरी पत्तेदार सब्जियों को जरूर शामिल करें। साथ ही kidney के सही उपचार हेतु डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।